हलो डियर स्टुडेंट्स मैं अरुम कुमार सिंग आपका अपने यूटूब चैनल अरुम सर एकडमी पर हटली वेलकम करता हूँ आईए जो हमारी सिरीज चल रहे थी टेंस की जिसमें प्रेजेंट इंडिफरेट टेंस का अफरमेट्व निगेट्व और इंट्रोगेट्व हमने क्या कर लिया है आज हम चालू करेंगे उसी सिरीज में प्रेजेंट कांटीनिवस टेंस तो अब सबसे पहले बात आती है कि प्रेजेंट कांटीनिवस टेंस का अर्थ क्या होता है कोई बताएगा आप में से कि प्रेजेंट कांटीनिवस टेंस मिंस कहते क्या है बताओ present continuous का जो पहचान है वो पहचान तुम्हारे इस हेडिंग में ही छिपी हुई है ना कहता present tense माने वर्तमान काल वो continuous continuous माने जो लगातार चालू है लगातार जारी है मतलब वर्तमान जारी काल present continuous tense का मतलब क्या मतलब इसका समझे कि अभी तक present in different में हमने जो काम पढ़ा जो नियम पढ़ा जिसे वह इस्कूल जाता है तो अभी इस्कूल पहुँच गया कि नहीं पहुचा वह स्कूल जाता है वह किसे हमको पता चला कि स्कूल पहुंचने काम पूरा हुआ कि नहीं पूरा हुआ हमको काम पूरा होनी के भी जानकारी नहीं है तो कांटिनियोस में वही काम क्या होता लगातार जारी रहता हुआ है वह स्कूल जा रहा है माला में, स्कूल जाने काम भी चालू है कि नहीं चालू है? तो कान्तिनियोस में काम क्या होता? लगातार चालू रहता है तो जहां पर लगातार काम के चालू होने का बोध हो वह हमारा कों सेटेंस होता है? चालू रहेगा कौँ सटेंस होगा? आप चलिए हम इसकी देखते हैं सबसे पहले क्या पहचान, क्या देखते हैं? पहचान. तुम लोग भी साथ हुए नोट करते चलो, और जो बच्चे आनलाइन देख रहे हैं, या रिकार्डड वीडियो देख रहे हैं, वो भी नोट कर ल जिन हिंदी वाक्कियों के अंत में रहा है, रही है, रहे है, बैठा है, खड़ा है, या क्या हैगा पड़ा है, या कार के जारी, या कार के जारी होने, कार का जारी होना पाया जाता है, वहाँ पर, वहाँ पर कहों सा तेंस होगा, प्रेजेंट कांटी निमस तेंस, वहाँ पर, प्रेजेंट कांटी निमस तेंस होता है, वहाँ पर प्रेजेंट कांटी निमस तेंस होता, ये तो हमारी क्या प्रेजेंट कांटी निमस तेंस की क्या है, पहचान है, फिर से एक बार सुदू, कि जिन हिंदी वाक्तियों केंट में क्या आएगा, रहा है, रही है, बैठा है, खड़ा है, पड़ा है, या कार का जारी होना पाया जाता है, वहाँ पर कौन सा टेंस, मनलब यहाँ पर काम लगाता होता रहेगा जो भी होगा, अगर काम का होना पाया जाया तो कौन सा टेंस होगा, क्लियर हो गया अग्दम, कोई दिक्कत, अगर कोई डाउट हो अभी तु बताओ, फैट अब इसके बाद हम चलते हैं, इसका कौन सा सेंटेंस, अफ़ार मेट्यू सेंटेंस, अफ़ार मेट्यू सेंटेंस मींस, साधारन वाक, अब हम इसके नियम परहेंगे और ट्रांसलेशन करने के नियम परहेंगे, ट्रांसलेशन के नियम क्या है या हिंदी अनुबाद के नियम क्या है प्रिजन कांटी निवर्ष्टेंस में कौन कौन सी सहायक क्रियाएं लगेंगी और वर्विकी किस अवस्था का प्रियोग होता है आईए हम इसके नियम के माध्यम से पढ़ते हैं आपका है रूल चलिए लिखिए इस्टेंस के साधारन वाक्यों में इस्टेंस के साधारन वाक्यों में एक वचन करता एक वचन करता कौन कौन से हैं हैं है सी इट और नेम ही सी इट नेम के साथ के साथ सहायक्रिया क्या लगेगी सहायक्रिया क्या लगेगी इज हैं सहायक्रिया इज तथा तथा बहु बचन करता तथा बहु बचन करता कौन कौन से हैं बताओ आई वी यू दे में आई के साथ आई के साथ आएम तथा अन्य करताओं के साथ तथा अन्य करताओं के साथ सहायक्रिया आई वी यू दे में आई के साथ आएम तथा अन्य करताओं के साथ सहायक्रिया आर का प्रियोग करते हैं दिख नहीं दा रग्या आर का प्रियोग करते हैं तथा वर्व की फर्ष्ट फार्म में आई अन्जी का प्रियोग करते हैं अब इसका फार्मूला देख लीजे उसके बाद फिर चले क्या एक्जाम पर फार्मूला होगा हमारा सब्जेक्ट प्लस वर्व की फर्ष्ट फार्म प्लस आई अन्जी प्लस आप्जेक्ट सब्जेक्ट प्लस सहायक्रिया तो सब्जेक्ट प्लस इज या आएम आर प्लस वर्ब की हश्फाम प्लस वर्ब की हश्फाम प्लस आई एंजी प्लस आबजेक्ट प्लस अदर वर्ड यह हमारा क्या है? यह हमारा है फार्मूला अब चलेगा हमारा क्या? एक्जामपल चलेगा अब चलिए एक बार इस नियम को हम पढ़ते हैं और उसके बाद प्रिश के क्या देखते हैं ट्रांसलेशन के सारी एक्जामपल देखते हैं क्या देखते हैं क्या देखते हैं कहता इस्टेंस के सरहाण वात्तों में एक बचन करता है, एक बचन करता कौन कौन सा है, के साथ सहायक्रिया, तता बचन करता कौन कौन से है, में आई के साथ क्या लगेगा, मनलब आई के साथ सहायक्रिया अहम लगेगी, तता अने करता हों के सहायक्रिया, अने करता हों मनलब आई के साथ तो अहम लगेगा, तो तथा वर्ब की फर्षफाम में आई एंजी का प्रियोग करते यह होगा और मुख्ष क्रिया में क्या लग जाया करेगा आई एंजी वर्ब की फोर्षफाम वर्ब की कौँ फोर्षफाम होती है अब चलिए देखते हैं हमें क्या एक्जामपल देखते हैं देखते हैं, एक्जामपल देखते हैं, क्या बाद, कुछ तो, एक्जामपल है, वाह, आज, मैदान में, वाह, आज, मैदान में, फुटबाल, खेल रहा है, अब आईए, इसको देखते हैं, वाह, आज, मैदान में, फुटबाल, खेल रहा है, अब, सबसे पहले, ट्रांसलेशन करना, तो, तिन्स, हमको पहचाना, कि वाह, किस, तिन्स का है, इस तिन्स का वाक्य है, कैसे जान गए, क्या लगा है, वाक्यांत में, रहा है, लगा है, अब इसका ट्रांसलेशन किया जा, तो, सबसे पहले, क्या रूएंगे, इस वाक्त में, सब्ज़क्ट क्या है, काहे माने, ही, ही, अब ये बताओ, ही, एक बचन करता है, कि बहु बचन करता है, एक बचन करता के साथ सहायक्रिया, एक बचन करता के साथ सहायक्रिया, अब सहायक्रिया के बाद, अब एक चीप देख रहे न, सब्ज़क्ट के बाद सहायक्रिया लिखी है, तीन, इस, एम, आर, तीनों न लगेगा वी यूब दे होगा तो आज नहीं हुआ अब देखिए सहाय क्लिए अब क्या लूड़ है अब वर्ब का मतलब काम अब इस वाद में बताओ काम कौंसा हो रहा है काहमाने खेलना फिरे बुलक बहुत चिलाते हैं अब प्ले में क्या लगा दें क्या लगा दें क्या रहा है आपजेक्ट क्या खेल रहा है वर्ब आयेंग बार आज़से मिलता क्रिया में खरी में क्या लगाने पर क्या खेल आढ़ा है जह उत्तर मिले गा वहीं हमारा क्या हो गाज़े होगा फिल प्लेंग फूटुबाल अधर वर्ड कहां खेल लहा है इंदा इंदा खेल अभी कुछ बचा की समाप हो गया बचा है कब खेल लहा है आज कहा है माने आज टी-ओ-टी-ए बताओ समय में आया की नहीं आया कोई दिक्कत कोई दिक्कत अभी है दिक्कत अभी कगस्ट्रीक हो जागी तन्में आ रहा की नहीं है अच्छा अपने आप कर लिए पहिलेत कर लिए हूँ चलो एक आउट देते हैं देखो इसको कौन करता है हम यह दे दिये हैं हमने लिखा रेल गाड़ी रेल गाड़ी धीरे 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 चल रही है रेल गाड़ी धीरे धीरे चल रही है अब यहां पर आ जाई आओ ब्लैक बोर्ट पर देखो अब इस वाक में बताओ ट्रांसलेशन करने के लिए सबसे पहले क्या ढूना जाए क्या ढूना जाए कितने लोगों को पता है हाँ उठाओ तुम्हाने उठ पा रहा हां हाँ हाँ नीचे करो बताओ इस वाक में करता क्या है तुम बताओ इस वाक में करता क्या है रे लगारी काहे माने रे लगारी तो हमने कर दिया दर ट्रें टी आर ए आई यान अब बताओ रे लगारी एक है कि कही है एक है तो सहायक प्रिया यह लगाए किया है किया आइं किया अधिक क्या लगाते है दट रइंडवे एज इतना क्या हुआ侠ेक आई कि ऐख हया जाए है इस में से और एकड़्ए अपने आप ह Alfie Prefeit हैं कौह सा हो रहा है क्या मैं चलना काहँ मने चलना रह रन मरन लेकिन इसमें लगेगा क्या आधा हो जाएगा क्या हट जाएगा दट रेन इज मूविङ रेल गारी चल रही है दीरे धीरी कैसे चल रही है दीरे धीरे क्या करोगे डबल बार फ्रोली ठोली ने लगा बस स्लोली कर तो काम कतम हो जाएगा अना संज में आया कि नहीं आया कम आया एक वाकाउट दिया जाए अभी तो खागा है पड़ा है लेटा है बैठा इसका तो दिया ही नहीं अना देखिए अगरा एक्जामपल देखिए हमने लिखा मैं अपने मैं अपने कपड़ूं मैं अपने कपड़ूं पर प्रेस कर रहा हूँ मैं अपने कपड़ूं पर प्रेस कर रहा अब यहां पर देखो किस्टेंस का वाक क्या है कैसे जान गए वाक क्या आया है मनलब कपड़ूं पर प्रेस करने का काम पूरा हो गया कभी कर रहा है प्रिस करने काम भी क्या है चालू है तो जहां पर काम चालू होगा कौन सटेंस होगा जी लंठ बनके न भाई ध्यूपतन को न सौन्ज माव है यह सुबा उठे चले आएं कावर मरदार मैं अपने कपड़ों पर प्रेस कर रहा हूं इसका हमको ट्रांसलेशन करना सबसे पहले क्या दूड़े कहीं पर दिक्कत तो नहीं है किसी को सब्जेक क्या है काहे माने आई कुछ दिन बाद हमका बन के दिए कुछ पहूप उनका सब पर ज़्यादा हो एलाग है अब आई के साथ बताओ इज लगाएं कि आएं कि आर आई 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 अब सहायत प्रिया के बाद क्या ढोने यह बताओ काहे काहे माने इस तरी माने आई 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 मीन ना इस प्रेस करना हा ना इस बीलिंग क्या है आई आर ओन आ आई एन जी भाई आई रन में क्या लगा आई एन जी भाई वर्व की फर्सपा में क्या लगता है आई एन जी लगता है लगता कर रहा हूं कहां पर कर रहा हूं कोई के गाउवालन के किसके अपने पूरी बाद बता अपने कपड़ों पर तो अपने के लिए क्या लग अब बताओ समझ आया की नहीं आया कम आवा एक और हो जाए हां पर आइनिंग में होता है प्रेस्ट करना है माई क्लाथ कपड़ों पर तो प्रेस्ट कर रहे हो आई याम आइनिंग अन माई क्लाथ यह कहना चाहते हो बस आई याम आइनिंग माई क्लाथ कर दिया सुनसाप का आजा है पूरा आ रहा है है ना अगला देखिए अगला वाग के है एक अंधा अंधा इसे न लिए एक अंधा आदमी दर्वाजे पर दर्वाजे पर खड़ा है क्या वाग के है कि एक अंधा आदमी दर्वाजे पर ये कि स्टेंस का वाग के है ककस जान गए अभी तक तुमने खाली नियम क्या परा कि वाग के अंध में क्या आएगा लेकिन आज क्या पर रहे हो बैठा है घरा है परा है लेता है अगर ये सब आ जाए तो समझ लेने का उसका भी क्या है जादी है परा है पर लेते रहने का उसका भी क्या है जादी है हो रहा की नहीं हो रहा है तो मलग जहां पर काम का जारी होना पाया जाएगा अपने आप को सट्रेशन बन जाएगा प्रिजेंट कांटी निवास्टेंट तो एक अंधा आदमी दरवाजे पर रहा है तो इसका ट्रॉस्टेशन करने के सबसे पहले क्या ढूड़े का है अब लाइंड मैं बेरे गड़ या तुम बाहुस यार बच्चे हो अब ब्लाइंड मैं अब करता ढूड़ी या करतक बात क्या ढूड़ा जाए बोलो ह Nou वर्ब की हैं है शेल्पिंग अत्मीविवसेद इःः एक आधमीविवसे आध्या हूद से डूड़ीया इस ए और शहायक्चिया अकबाद क्या ढूड़े काम काउंसा हो रहा है कश सत् 2 शलивается का है मने ख़़ा हो ना stand s-t-a-n-d stand में क्या लगा दिया जाए ing standing ख़़ा है कहां पर ख़़ा है दरवाजे पर ख़़ा है तो क्या लगा है on the door की upon the door at the door की over the door at the door एक सीमा के लिए कहड़ा प्रियोग करते है at का प्रियोग भाई दरवाजे के एक सीमा है न तो क्या लग जाएगा blind man is standing at the door अब बताओ सौन में आया है कि नहीं आया एकदम क्लियर हो गया present continuous sentence का affirmative sentence के ये नियम है और ये हमारे क्या है translation हिंदी के अनुबाद है translate into English ठीक है आई होप वीडियो आपको पूरी तरा से समझ में आगे और आज का present continuous sentence का ये नियम ही पर हमारा समाथ होता है वीडियो का आप लोगों ने निगाई कर तुखाया होगा और इसी के साथ भर्यमान है इंदियो